हेलो एवरीवन दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ बढ़िया पांच Breakout Stocks शेयर करने वाला हूं। तो इन पांचों स्टॉक्स को हम काफ़ी डिटेल में एनालाइज करेंगे, इनके लेवल्स और टारगेट्स को देखेंगे, प्राइस एक्शन पॉइंट्स को देखेंगे, रीज़न को जानेंगे कि क्यों हम इसमें ट्रेड कर रहे हैं और प्रॉपरली स्टॉक्स को डिटेल में एनालाइज करेंगे। तो मेरा नाम है विपुल, आप देख रहे हो trade smartly. I am N I S M certified equity derivative analyst. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला स्टॉक है हमारा जोमैटो लिमिटेड। इसका करंट मार्केट प्राइस चला है करीब 69.55 रुपीज़ के पास। तो अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो ये कंपनी ऑनलाइन सर्विस सेगमेंट में काम करती है। अभी फेस्टिव सीजन चल रहा है तो आपको खास ध्यान ज्वेलरी सेक्टर, लग्जरी सेक्टर और फूड डिलीवरी कंपनीज और क्यू एस आर कंपनीज पर तो आपको ध्यान देना ही चाहिए, क्योंकि फेस्टिव सीजन और लग्जरी सेक्टर है जैसे कि टाइटन हो गया, ये ज्वेलरी सेक्टर में जो भी कंपनीज है इनके साथ एक पॉजिटिव कोरिलेशनशिप होता है, तो इनमें अभी तेज़ी हो सकती है फेस्टिव सीजन के कारण। तो अभी हम इस कंपनीज के टेक्निकल्स के बारे में बात करते हैं। तो अभी कंपनी का करंट मार्केट प्राइस 69 के पास चल रहा है। breakout हुआ है कंपनी में, फॉलिंग वेज पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ था और फॉलिंग वेज पैटर्न का breakout होने के बाद फिर से स्टॉक ने एक डबल बॉटम फॉर्मेशन किया। डबल बॉटम का भी यहाँ हमें यहाँ पर breakout देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी हम यहाँ पर एंटर करेंगे 70 के ऊपर जब ये जाएगा दोस्तों स्टॉक, तो 70 आपका एंट्री प्राइस होने वाला है और आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो सिंपली येलो जोन है, इसके नीचे हमें अपना स्टॉप लॉस सेट करना है जो कि होगा लेवल 64 का। तो रिस्क यहाँ पर थोड़ा कम है और रिस्क हमें हमेशा कम ही रखना चाहिए जब भी हम ट्रेड में एंटर करेंगे दोस्तों। और जो यहाँ पर हम टारगेट सेट करेंगे वो करेंगे करीब 75 के पास और 80 का, तो 80 तक का हम इस ट्रेड में टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे दोस्तों। तो ये थे लेवल्स और टारगेट्स इस स्टॉक के। I hope कि आपको इसके लेवल्स और टारगेट समझ में आए होंगे। तो बढ़िया स्टॉक है, अगले हफ्ते में आप इसको रेडार पर रख सकते हैं और इसमें ट्रेड कर सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं दूसरा स्टॉक। दूसरा स्टॉक है हमारा आज का कोठारी शुगर्स। तो इसका करंट मार्केट प्राइस चला है करीब 48.75 रुपीज़ के पास। ये स्टॉक शुगर सेक्टर से बिलोंग करती है और सभी शुगर स्टॉक्स अभी फ़िलहाल तेज़ी में है। तो आप यहाँ पर इस स्टॉक में अगर देखोगे तो आपको रेंज breakout देखने को मिलेगा दोस्तों। रेंज breakout हुआ है, स्टॉक अभी 48 के पास है, तो आप यहाँ पर अगले हफ्ते मंडे को जो भी प्राइस करंट मार्केट प्राइस चलेगी दोस्तों, तब आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस का ज़्यादा ध्यान रखना है, तो स्टॉप लॉस आपको सिंपली जो breakout लेवल है, breakout लेवल 47 के पास है, तो इसके नीचे आपको सेट करना है। यहाँ पर आप 21 मूविंग एवरेज के पास अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो, जो कि यहाँ पर मैंने मार्क किया है। तो आपको अपना स्टॉप लॉस करीब 43 या 44 इस लेवल के पास सेट करना है दोस्तों, और आप एंटर कर सकते हो 48, 49 लेवल के पास। तो ये थे लेवल्स और टारगेट्स। अभी हम टारगेट की बात करें तो टारगेट हम इस रेंज बॉक्स का लेंथ निकालते हैं। तो इसका अगर हम लेंथ निकालेंगे दोस्तों तो वो निकल के आ रहा है लगभग 18 पॉइंट्स का। तो 18 पॉइंट्स का ही हम हमारा टारगेट सेट करेंगे दोस्तों। तो 66 रुपीज़ का आपका यहाँ पर टारगेट होगा, क्योंकि ये जो रेंज breakout है, जो बॉक्स का लेंथ होता है, वही हमारा टारगेट होता है दोस्तों इस पैटर्न में। तो 18 रुपीज़ के ऊपर हमारा टारगेट रहने वाला है, तो 66 रुपीज़ का आपका टारगेट होगा।
तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ का टारगेट है आपका, स्टॉप लॉस है फोर्टी थ्री रुपीज़ का और एंट्री प्राइस है आपका फोर्टी नाइन रुपीज़ के पास। तो ये थे लेवल्स और टारगेट्स इस स्टॉक के। आई होप कि आपको इसके भी लेवल्स और टारगेट्स समझ में आए होंगे। तो अभी हम देखते हैं दूसरा स्टॉक। दूसरा स्टॉक है हमारा PSP projects limited. Real estate sector से बिलोंग करती है ये कंपनी। इसका करंट मार्केट प्राइस चला है करीब six hundred and sixty six rupees के पास। तो ये भी स्टॉक अच्छे मोमेंटम में है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का हमें फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। कंपनी अभी फिलहाल रेजिस्टेंस के पास है। तो आपको मैं ये कंपनी बिफोर breakout ही बता रहा हूँ, क्योंकि breakout के वक्त तुरंत आपको यहाँ पर एंट्री करना है। तो breakout लेवल जो है वो है सिक्स हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ के पास। तो सिक्स सेवेंटी के ऊपर जब ये स्टॉक जाएगा दोस्तों तब आपको एंटर करना है और ऐसे ही आप ट्रेड में एंटर करते हो तो आपका स्टॉप लॉस होगा सिक्स फोर्टी रुपीज़ के पास। तो स्टॉप लॉस आपको इसी कैंडल के लो के नीचे सेट करना है दोस्तों, जो कि है लेवल सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी का। एंट्री रहेगा सिक्स हंड्रेड एंड सेवेंटी के ऊपर, सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी का स्टॉप लॉस और जो टारगेट होगा वो होगा करीब सेवन हंड्रेड का दोस्तों। तो सेवन हंड्रेड एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजी लेवल भी है, तो सेवन हंड्रेड का आपको अपना टारगेट सेट करना है और फिर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को सेट करके इस ट्रेड में बने रह सकते हो और अच्छा खासा यहाँ पर मुनाफा कमा सकते हो दोस्तों। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का आपको उपयोग करना है। उसके बाद हमारा अगला स्टॉक आता है वी गार्ड इंडस्ट्रीज। इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है करीब टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ के पास। तो ये स्टॉक भी अभी फिलहाल रेजिस्टेंस के पास है और यहाँ पर भी breakout नहीं हुआ है। breakout के बाद आपको यहाँ पर तुरंत एंट्री करना है। तो breakout लेवल है 250 के ऊपर। तो जैसे ही ये स्टॉक इसके ऊपर कैंडल क्लोजिंग देता है, यानी कि वन आवर का कैंडल जब भी क्लोज हो जाएगा इसके ऊपर आपको एंट्री करना है और जो टारगेट होगा आपका वो प्रीवियस रेजिस्टेंस होगा। यहाँ पर हम प्रीवियस रेजिस्टेंस देख सकते हैं स्टॉक का था करीब 280 के पास। तो 280 का आपका यहाँ पर टारगेट होना चाहिए दोस्तों इस ट्रेड में। और जो स्टॉप लॉस आप यहाँ पर सेट करोगे वो सिंपली 240 के नीचे रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मूविंग एवरेजेस का सपोर्ट है दोस्तों। तो 240 का स्टॉप लॉस, एंट्री तो 250 के ऊपर है और 280 के पास आपका टारगेट होगा दोस्तों। सो ये थे लेवल्स टारगेट्स स्टॉक के। अभी हम देखते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारा रतन इंडिया एंटरप्राइजेस लिमिटेड। अभी इस कंपनी का करंट मार्केट प्राइस चला है करीब fifty three point eighty five rupees के पास। ये स्टॉक इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रोडक्ट्स से जुड़ी हुई है और ये कंपनी ड्रोन सेक्टर में भी काम करती है दोस्तों। तो यहाँ पर अगर हम इस कंपनी के टेक्निकल्स के बारे में बात करें तो कंपनी अभी breakout लेवल के पास ही है। तो यहाँ पर आपको एंटर करना है 55 के ऊपर। तो 55 लेवल ये आपका एंट्री प्राइस होगा, तो 55 के जैसे ऊपर जाएगा आपको एंट्री करना है। स्टॉक में एक बढ़िया पैटर्न हमें नज़र आ रहा है दोस्तों। एक स्ट्रॉन्ग रैली हुआ, बुलिश रैली हुआ। बुलिश रैली के बाद स्टॉक काफ़ी दिनों से, लगभग एक साल से कंसोलिडेट कर रहा है और breakout के बाद आपको एंट्री करनी है। और जो स्टॉप लॉस होगा दोस्तों यहाँ पर आपका वो सिंपली breakout लेवल के नीचे ही होगा, यानी कि जो 50 का लेवल है, 50 रुपीज़ का लेवल, 50 के नीचे आपको अपना स्टॉप लॉस सेट करना है। और जो टारगेट है दोस्तों इस ट्रेड में वो सिंपली इसका जो हाई रेजिस्टेंस है सेवेंटी रुपीज़ का, ये आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए।
और उसके बाद आप यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करके इस स्टॉक को राइड कर सकते हो। यहाँ पर आपको इस स्टॉक में काफ़ी संभल के ट्रेड करना है दोस्तों, क्योंकि कंपनी बहुत ही हाई बीटा स्टॉक है। यहाँ पर हाई मोमेंटम होने के कारण आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है, तो आपको कम क्वांटिटी लेके ही ट्रेड करना है और उसके बाद धीरे धीरे आपको ऐड करना है दोस्तों। पोजीशन साइजिंग का खास ध्यान रखिएगा। तो ये थे आज के सभी स्टॉक्स। आई होप कि आपको ये सभी स्टॉक्स पसंद आए होंगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।